Twelfth pass graduate post graduate के लिए एक बहुत अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है Sutherland की तरफ से। तो आज की इस वीडियो में हम लोग उसी जॉब रोल्स के लिए, जॉब अपॉर्चुनिटीज के लिए डिस्कशन करने वाले हैं। Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Mad Over Making. मेरा नाम Piyush बंसल है और आज की इस वीडियो में हम लोग Sutherland से आई हुई जो भी जॉब अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल हैं उन्हीं सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें सो that आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल पाए। मैं आपको इस वीडियो में दो तरीके बताने वाला हूं जिससे आप कोई भी जॉब अपॉर्चुनिटीज को सर्च आउट कर सकते हैं किसी भी जॉब रोल के लिए। दूसरी चीज हम लोग डिस्कशन करेंगे जॉब डिस्क्रिप्शन, थर्ड किस तरीके से आपको उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक करना है और सबसे लास्ट में कैसे आपको उसके लिए अप्लाई करना है। तो ये सारी चीजें आज इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं। तो जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, सबसे पहला तरीका मैं आपको इनके लिए Naukri.com से बता देता हूं। Naukri.com पर इनके लिए करंटली दो से तीन प्रोफाइल अवेलेबल हैं for the voice process. Voice process के लिए अगर हम बात करते हैं जिसके लिए फ्रेशर्स कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, तो सबसे पहली है opening for the non voice process Sutherland Global Services के लिए फ्रेशर्स कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। लोकेशन इन्होंने Chennai दी हुई है। करंट पेंडेमिक की वजह से हो सकता है कि आपको Work from Home करना रहे, तो आपके लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज का जो भी लोकेशन रहेगा वो आपको इंटरव्यू के टाइम पे या इंटरव्यू से पहले जो भी आपको मेल आएगा वहां पर क्लियर कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जॉब डिस्क्रिप्शन, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। और दूसरी अच्छी बात ये होती है अगर Naukri.com से अप्लाई करते हैं तो आपको इनकी एचआर का details with the contact number आपको दिया जाता है, जिससे आप उस पर्सन से कांटेक्ट भी कर सकते हैं इनकेस अगर आपको कोई डिफिकल्टी फेस करते हैं। दूसरा जो जॉब रोल है वो Work from Home के लिए ही है Sutherland में। Sutherland Global Service Private Limited freshers candidate के लिए सेम प्रोफाइल अवेलेबल है। इस रोल के लिए आप इनकी वेबसाइट से भी अप्लाई कर सकते हैं और यहां से भी अप्लाई कर सकते हैं। इस प्रोफाइल के लिए eligibility criteria high school bachelor degree, it means twelfth pass graduate, any graduate candidate apply कर सकते हैं। अगर हम इसकी एचआर डिटेल्स की बात करते हैं तो यहाँ पर एचआर डिटेल्स भी आपको मिल रही है। ये दोनों जॉब रोल्स फ्रेशर्स कैंडिडेट के साथ में एक्सपीरियंस के लिए भी अवेलेबल हैं। तो अकॉर्डिंग टू your requirement अगर फुलफिल करते हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए सिंपल आपको कुछ नहीं करना, आपको Naukri.com से लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद सिंपली आपको अपना मेल आईडी और पासवर्ड यहाँ पर डालेंगे तो आप सबमिट कर पाएंगे application with the Sutherland HR team for the current role और for the role for which you are applying. Next हम लोग तरीका यहाँ पर देख लेते हैं इनका Career Portal से अप्लाई करने के लिए। Career Portal से आपको सिंपली ये पेज मिलेगा जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहां से आप क्लिक करेंगे तो इस लिंक पर पहुंच जाएंगे। उसके बाद आपको ये सारे जॉब रोल्स अवेलेबल हो जाएंगे। Associate, associate account payable, lead account payable, associate, इस तरीके से मल्टीपल रोल्स अवेलेबल रहेंगे। इन जॉब रोल्स के बारे में जॉब डिस्क्रिप्शन, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको चेक करना है। सिंपली उस पर क्लिक कीजिएगा और आप उसका पूरा डिस्क्रिप्शन यहाँ पर चेक कर पाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर एसोसिएट सी एस वन के लिए अगर हम बात करते हैं तो पूरा जॉब डिस्क्रिप्शन आपको यहाँ पर दिया हुआ है, along with the qualification, high school diploma, क्या स्किल सेट रिक्वायर्ड है, ये सारा का सारा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। दूसरी प्रोफाइल भी सेम तरीके से एसोसिएट की प्रोफाइल है, Chennai इसके लिए लोकेशन है, जॉब डिस्क्रिप्शन यहाँ पर आपको दिया हुआ है। ये पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन आपको इनकी वेबसाइट पर ही देखने को मिलेगी, जिससे आप इजीली यहाँ पर पूरा वेरीफाई चेक कर सकते हैं कि जॉब रोल जेन्युइन है, क्या रिक्वायरमेंट है और कैसे आपको यहाँ से आगे फर्दर प्रोसेस करना है। दोनों ही तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी जॉब रोल के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। कस्टमर सर्विस एसोसिएट के लिए अगर इंटरव्यू क्वेश्चंस के लिए हम बात करते हैं तो बहुत सिंपल से क्वेश्चंस रहते हैं। Tell me something about yourself, आप कस्टमर सर्विस एसोसिएट के लिए क्यों अप्लाई करना चाहते हैं, आप Sutherland के लिए क्यों अप्लाई करना चाहते हैं। अगर आपका प्रायर एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस रिलेटेड क्वेश्चंस हो सकते हैं कि आपने कहां पर वर्क किया था, किस रोल के लिए वर्क किया था। अगर हम प्रोफाइल रिलेटेड क्वेश्चंस की बात करें तो एक मॉक कॉल आपका कराया जा सकता है। उस मॉक कॉल में जनरली वो आपको चेक करेंगे कि आपका कम्युनिकेशन स्किल किस तरीके से है। How will you treat the angry customers. बहुत बार ऐसा होगा कि आप जब कस्टमर सर्विस से बात करेंगे तो ऐसे कस्टमर्स भी मिलेंगे जो बहुत रूडली बात करेंगे, तो उस कंडीशन में आप कैसे बिहेव करेंगे, तो इस तरीके के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं इस रोल के लिए। दोनों ही तरीके से आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं। Career Portal से अप्लाई करने के लिए आपको अप्लाई नाउ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ये विंडो दिख जाएगी। इसमें दो तरीके हैं, लिंक्डइन से भी आप अप्लाई कर सकते हैं और अपना अकाउंट क्रिएट करके भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका लिंक्डइन पर अकाउंट है तो साइन इन विद लिंक्डइन कीजिएगा और आप आपके एप्लीकेशन फॉर्म को ओपन कर पाएंगे और रिज्यूमे को अटैच करके आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो अप्लाई कीजिए, ट्राई कीजिए और जो भी अगर प्रॉब्लम डिफिकल्टी आती है then feel free to ask me over my Instagram as well as in the comment section. आज की वीडियो के लिए इतना ही guys. Thanks for watching this video. Do apply and get the revert and get the job.